नमस्का इन कबर में आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश की स्तरवाधिक चर्चित बिधान सभासीटों में से एक है जौनपुर की मलहनी बिधान सभासीट और ये सीट चर्चे में आई है जे डियू के उमिद्वार बन करके चुनाव लड़ रहे बाहु बली धननजय सिंग की वज़ा से आरोप है कि धननजय सिंग अजीज सिंग हत्याकान में जो अभ्यूग थे उनको प्रसरे देने आदेश नम मानने या साजिस रचने के आरोपी है उन पे पचीश जार का इनाम है जबकि धनननजय सिंगा कहना है कि उनके उपर कोई इनाम नहीं है वो वांटेट नहीं है लेकिन सच क्या है ये आज आज अदालत में पता चल जाएगा दरसल उन्होंने अगनिम ज्यमानत के लिए याजका लगाई थी लेकिन बाद में उस पे जोर नहीं दिया उसे वापस ले लिया आप उन्होंने सरेंडर करने के लिए अरजी लगाई है और उस पे आज सुनवाई होनी है इस टीएफ ने इसकी जाच किती मामले की लेकिन जो आरोपी बनाया गया है यानि कि आदेश नम मानने या आसरे देने का वो कहा जा रहा है कि जमानती है लिया जा उनको पराहत मिल सकती है दरसल धनंजे सिंग के बारे में ये कहा जाता है समाजवादी पार्टी के प्रमुखा के ले सिया आदों ने ट्वीट भी किया था आरोप भी लगाते हैं कि उनको जोगी सरकार बचा रही है वजा क्या है आप लोग खुद ही जान सकते हैं पिछले दिनो उनकी क्केट खेलते वीडियो वाइरल हुई थी पूरू सांसद हैं और अब वो मलनी से जे डियू के टिकट पर चुनावादी लड़ रहे हैं बावबलियों में गिंती हैं दस से अधिक मामले इनके खिलाफ बताये जाते हैं लेकिन उत्तर प्रदेश पुलिस को वो नजर नहीं आते हैं नजर आये भी क्यों अखलेस यादव काते हैं कि यहां तो पक्षपात पुरू करवाई की जाती है तो नजर क्य उन्होंने जमानत की सरेंडर की अरजी लगाई और इसी बीच जो अधीद सिंग है जिनकी हत्या हुई थी 6 जनवरी 2021 को गुमती नगर में उनकी पतनी ने जो है चुनाव आयो को चिठी लिख करके सिकायत की थी एफेडेविट पे सिकायत मांगी गई थी तब जाकर के इस मामले ने तूल पकड़ा था अब ये देखते हैं कि इस मामले में आगे क्या होता है क्योंकि मामला बहुत गर्मा चला है और योगी सरकार इसमें घिरी हुई है उसके कानून बेवस्था और निजपक्च कारवाई पे सवाल उठ रहे हैं तो आप रहें ने बेखबर देखते रहें इन खबर